Good morning students. It is our English class of class 3. In our previous class we started chapter 2. The name of chapter 2 is Eli makes new friends. तो हमने ये वाला चैप्टर स्टार्ट किया था। एली इज़ एन एलिफेंट. जो एली है वो एक एलिफेंट है। ही इज़ वेरी ह्यूज, तो वो साइज में उस बहुत ज़्यादा बड़ा है। He doesn't have any friend, उसका कोई भी फ्रेंड नहीं है क्योंकि उसका साइज बहुत बड़ा है। So one day what happen, एक दिन क्या होता है, जिस फॉरेस्ट में, जिस जंगल में वो रहते हैं, एली एलिफेंट और दूसरे एनिमल्स, सभी जानवर जिस जंगल में रहते हैं, तो वहाँ पे एक टाइगर आ जाता है। वो जंगल के सभी जानवरों के ऊपर अटैक कर देता है। तो जानवर सभी इधर उधर भागते हैं, जंगल से बाहर भागने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो एली उनको दे भागते हुए देखकर उनको पूछता है, what happen to you all, why you all are running out from the forest. तो आप सभी बाहर क्यों भाग रहे हो जंगल से, क्या हुआ? तो वो उनसे पूछता है। तो एनिमल्स बताते हैं कि एली तुम भी भागो, जंगल में टाइगर आ गया है और वो सभी एनिमल्स को खा रहा है, तुम्हें भी वो खा जाएगा। तो जहाँ तक हमने रीडिंग कर ली थी, आज हम इसकी रीडिंग यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। Eli went to meet the tiger. तो उसने बोला था ना कि मैं देखता हूँ कौन है जो टाइगर है, मैं देखता हूँ उसको। तो वो एली जो एलिफेंट है वो चला गया। मीट मीन्स मिलना, द टाइगर, टाइगर को मिलने। The tiger roared, prepare to die. Tiger, जो टाइगर था वो रोड किया, रोड मीन्स आवा, अपनी आवाज़ में, बहुत ऊंची आवाज़ में गरजा, बोला, प्रिपेयर टू डाई, तैयार हो जाओ मरने के लिए। प्रिपेयर मीन्स तैयार होना, डाई मीन्स मरना। उसने एली को बोला कि तुम तैयार हो जाओ मरने के लिए। Eli went close to the tiger and gave him a big kick. जो एली है एलिफेंट वो गया क्लोज, क्लोज मीन्स पास गया किसके, टू द टाइगर, टाइगर के पास गया, and gave him a big kick, और उसको एक बड़ी सी किक उसने लगाई। एलिफेंट ने टाइगर को किक लगाई। The tiger went tumbling through the air.
Tiger went tumbling through the air. Tumbling means अचानक से बड़ी, अचानक से जोर से गिर जाना। तो जो टाइगर है उसको किक लगाई थी एलिफेंट ने, तो वो जोर से गिर गया, हवा में जाके गिर गया। He landed on the ground with a loud thud. He landed, landed means गिरना, जमीन के ऊपर गिरा, ऑन द ग्राउंड, ग्राउंड के ऊपर गिरा, with a loud thud. Thud, thud का मीनिंग भी एक जोर से आवाज के साथ गिर जाना। तो बहुत सारे ऊँची आवाज आई जब वो टाइगर जमीन के ऊपर गिरा। The tiger squealed in fright and ran away. Tiger squealed means दर्द से चिल्लाया, वो चीखने लगा। In fright, in fright means डरा हुआ था, एंड रैन अवे और भाग गया। The animals in the forest rejoiced. Thank you Eli, they cried happily. The animals in the forest, जो जंगल में एनिमल्स थे, सभी जानवरों ने रिजॉइस किया। रिजॉइस मीन्स उस, वो बहुत खुश हुए उसको देख के, एली को, कि एली ने उनकी हेल्प की सभी की, और एली को उन्होंने थैंक यू बोला। Eli thank you and they cried happily. वो खुशी से रो रहे थे कि इतनी मदद की उन सभी जानवरों की, एली ने उनकी जान बचाई जिसे वो अपना फ्रेंड नहीं मानते थे उसने। Will you be our friend, they asked. तो सभी जानवर जो एनिमल थे फॉरेस्ट के, जंगल के, वो सभी पूछने लगे एली को, क्या क्या आप हमारे फ्रेंड बनोगे? Eli trumpeted aloud, yes I will be your friend. तो वो भी खुशी से जोर से बोला कि यस, मैं आपका फ्रेंड बनूँगा। Eli and the animals lived happily in the forest for a long time. Eli जो एलिफेंट था और जो जानवर थे वो सभी खुशी खुशी जंगल में रहने लगे लंबे समय तक, सभी एक दूसरे के फ्रेंड्स बन गए। तो ये वाला चैप्टर की रीडिंग हमने कंप्लीट कर ली है, आप सभी ने भी रीडिंग करनी है घर पे इसकी। तो नेक्स्ट क्लास में हम इसकी बैक एक्सरसाइज करेंगे। Thank you, have a nice day.